नमस्कार, Uttarakhand science education research centre में आप सभी का स्वागत है। USERC राज्य में प्रौद्योगिकी आधारित विज्ञान शिक्षा सुलभ करवाने हेतु कृत संकल्प है। आज के इस तकनीकी युग में शिक्षा पद्धति में सम्यक बदलाव की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए शिक्षा के सभी स्तरों तक आईसीटी के समावेश से और विशेषज्ञों के माध्यम से विकसित ई कंटेंट सुदूर छात्रों एवं अध्यापकों हेतु उपलब्ध करवाया जा रहा है। हमारा विश्वास है कि ई कंटेंट एक मूल्यवान संसाधन के रूप में आपके चिंतन कौशल एवं रचनात्मकता में वृद्धि करने में सहायक होगा। धन्यवाद।
आइए कुछ और प्रश्न हल कर लें जो कि फिर से गुरुत्वाकर्षण के सार्वत्रिक नियम पर ही आधारित हैं। यदि कोई एक किलोग्राम द्रव्यमान की वस्तु पृथ्वी के तल पर रखी हुई है, तो सबसे पहले समझिए कि पृथ्वी का तल बहुत बड़ा है और इस पर कोई एक छोटी सी एक किलोग्राम द्रव्यमान की वस्तु रखी गई है। तो सबसे पहले हम मान लेते हैं कि ये जो द्रव्यमान है इसको हम m से निरूपित करेंगे और जो कि है एक किलोग्राम। और क्या कह रहे हैं, तो पृथ्वी और इस पिंड के बीच के लगने वाला गुरुत्वाकर्षण बल परिकलित कीजिए। पृथ्वी का द्रव्यमान, बहुत जरूरी बात है देखिए कि पृथ्वी का द्रव्यमान है छह गुना दस की घात चौबीस किलोग्राम और पृथ्वी की त्रिज्या दी गई है छह दशमलव चार गुना दस की घात छह मीटर। अब देखिए यहाँ पे आपके दिमाग में प्रश्न आ रहा होगा कि पृथ्वी की त्रिज्या क्यों दी गई है, क्योंकि मैंने आपको बताया कि जो अभिकेंद्रित बल होते हैं वो केंद्र से लगते हैं। तो यानी कि अगर कोई पिंड है जो पृथ्वी के तल पर ही रखा हुआ है और पृथ्वी के केंद्र से हम कह रहे हैं कि बल लग रहा है, तो असल में इस पिंड और पृथ्वी के केंद्र के बीच की दूरी, यानी कि जो दूरी दो पिंडों के बीच की है, वो किसके बराबर हो जाएगी, पृथ्वी की त्रिज्या की। कहने का आशय ये हुआ कि जब आप बल को यहाँ पे परिकलित करेंगे तो G गुना एम गुना एम ई तो आप आसानी से कर लेंगे, परंतु जब आपको डी लेना होगा तो उसकी जगह आप क्या लेंगे? पृथ्वी की त्रिज्या का वर्ग। तो जी का मान हमें पता है कितना होता है, छह दशमलव छह सात गुना दस की घात माइनस ग्यारह। और आपके पास जो द्रव्यमान है वो हो गया एक गुना छह की घात दस की छह गुना दस की घात चौबीस, और जो दूरी है वो हो गई छह दशमलव चार गुना दस की घात छह का पूर्ण वर्ग। अब आइए जरा हम इसको हल करने का प्रयास करें। तो छह दशमलव छह सात गुना छह बटे छह दशमलव चार गुना छह दशमलव चार, और अगर हम दस की घातों को हल करेंगे तो माइनस ग्यारह प्लस चौबीस माइनस बारह, यानी कि हमारे पास दस की घातें आ जाएंगी बारह में से ग्यारह गया यानी कि एक। और अगर आप इसको हल करेंगे तो आपके पास कितना आ जाएगा, आइए ये देखिए, आपको ये वाला भाग खुद से ही करना है, मैं आपको यहाँ पे करके दिखा देती हूँ। छह दशमलव छह सात गुना छह, और इसको हम भाग देंगे छह दशमलव चार के वर्ग से, और जो कि आ जाएगा शून्य दशमलव नौ सात। तो ये आ जाएगा शून्य दशमलव नौ सात, और जब हम इसे दस से गुना करेंगे तो नौ दशमलव सात न्यूटन। यानी कि एक जो हमारे पास द्रव्यमान था जिसका भार एक किलोग्राम था, द्रव्यमान एक किलोग्राम था, उसके ऊपर पृथ्वी का कितना बल लग रहा है? एक आकर्षित बल लग रहा है जो कि नौ दशमलव सात न्यूटन के बराबर है। बहुत ही जरूरी बात है ये, और इस प्रश्न को आप एक बार खुद दोबारा अभ्यास करके देखें। आइए एक और प्रश्न देखते हैं। सूर्य और पृथ्वी के बीच का गुरुत्वाकर्षण बल ज्ञात कीजिए यदि पृथ्वी का द्रव्यमान, पृथ्वी का द्रव्यमान छह दस गुना दस की घात चौबीस किलोग्राम है और सूर्य का द्रव्यमान दो गुना दस की घात तीस किलोग्राम है, इन दोनों के बीच की दूरी एक दशमलव पांच गुना दस की घात ग्यारह मीटर है। तो हमें क्या परिकलित करना है कि इनके बीच का लगने वाला बल कितना है। तो बल के लिए सबसे पहले हम सूत्र लिख लेते हैं, G गुना एम ई गुना एम एस बटा डी का स्क्वायर, और G हमारे पास हो जाएगा छह दशमलव छह सात गुना दस की घात माइनस ग्यारह, छह गुना दस की घात चौबीस और दो गुना दस की घात तीस, और इसको हम किससे भाग देंगे, एक दशमलव पाँच गुना दस की घात ग्यारह का वर्ग। तो फिर से हम इसे हल करने के लिए वही अपना चरण प्रयोग करेंगे कि जो संख्याएँ 10 की घात को छोड़ के हैं हमारे पास, उनको हम एक साथ यहाँ पे लिख लेंगे। और 10 की घात वाली संख्याओं को एक साथ लिखेंगे तो क्या आएगा? माइनस ग्यारह प्लस चौबीस प्लस तीस माइनस बाईस। और जब आप इसको परिकलित करेंगे तो आएगा दस की घात तो तीस और चौबीस चौवन में से अगर हमने बाईस हटाया तो बत्तीस, में से अगर हमने ग्यारह हटाया तो इक्कीस। और अगर हम इन सारे ही मानों को यहाँ पे परिकलित करेंगे तो देखिए हमारे पास कितना आ जाएगा, छः दशमलव छः सात गुना बारह बटा दो दशमलव दो पाँच। और ये कितना हो गया, तो ये देखिए आपको खुद से गणना करनी होगी। अगर मैं आपको करके दिखाऊं तो छः दशमलव छः सात गुना बारह और इसको जब आप दो दशमलव दो पाँच से भाग देंगे तो पैंतीस दशमलव पाँच सात आ जाएगा। तो पैंतीस दशमलव पाँच सात गुना दस की घात इक्कीस और इसे स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखेंगे तो तीन दशमलव पाँच पाँच सात गुना दस की घात इक्कीस और इसका हमारे पास इकाई कितनी आ जाएगी, न्यूटन। तो इतना बल लग रहा है सूर्य और पृथ्वी के बीच। तो इसी प्रकार के कुछ प्रश्न आपको परीक्षा में भी आएँगे। आपको बिल्कुल भी किसी तरीके से कैलकुलेटर का यूज नहीं करना है। मैंने यहाँ पे आपको सिर्फ कैलकुलेशन दिखाने के लिए उसका यूज किया। आप प्लीज इसको कैलकुलेटर को यूज मत करिएगा। और इसी तरीके से आप पहले दस की घातों को अलग कर लीजिए, बाकी संख्याओं को अलग करके फिर गणना कीजिए।